हेलो, सो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आ, किस तरीके से लेवल्स जो होते हैं उस पर हम वेरीफाई कर सकते हैं Price Action एंट्रीज को, और कौन से तरीके होते हैं और कितने टाइप के इम्पोर्टेंट तरीके होते हैं, कितने टाइप के तरीके थोड़े डिलेड होते हैं, उन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। So let's start with the plotting some level in this area. So first of all हम लोग uh, यहाँ पे इस टाइप के लेवल्स को प्लॉट करेंगे जहाँ पे मल्टीपल टचेस हुआ हो। Okay, just like uh, this line, as you can see here, you can see uh, multiple touches like 1 2 3 4 5. So this is a valid level. Now add some more level in this zone. At this level you can see one here, you see the rejection, rejection. So this is a justified level. यहाँ पे आप continuously rejection देख रहे हो आगे भी। Here we see 1 2 3, 3 touches, and if we go back here we find this as a resistance, 1 2 3 4. This is a valid resistance. चलिए चार Level हमने ड्रॉ कर लिए हैं और ये हमने कहाँ से ड्रॉ किए हैं आपको दिखा देता हूँ। मैक्सिमम हमने इधर तक कंसीडर किया, so I add a vertical line है। सो we know कि इसके पहले का एरिया हमने एनालाइज किया है, इसके आगे का नहीं किया है। तो अभी हम आगे की बात करते हैं, तो चलिए यहाँ पे ही चलते हैं। तो हम इसको जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं कि ये जो प्रीवियस Level था ये किस तरीके से यहाँ से रिजेक्शन आया, because this was an area of interest यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे इसको जस्टिफाई करने के लिए, वन मिनट के चार्ट है सबसे पहले। तो properties that we see here of the price action is simple कि इधर पे प्राइस uh, जब आता है तो हम कुछ भी एक्टिविटी नहीं करते हैं। As a price action trader we only look for any kind of property such as rejection, reversal patterns and all of all sort of the things. So uh, यहाँ पे आप क्या देख सकते हो कि ये uh, जो कैंडल है it's kind of rejection, it's a very big wick and it tells us कि बहुत इम्पोर्टेंट uh, Level है ये, और यहाँ से रिजेक्शन है। ओके फॉर now, but यहाँ से रिजेक्शन आने के बाद someone already made money when you actually were watching कि यहाँ पे बाई करना चाहिए इस एरिया पे कि नहीं करना चाहिए। उससे पहले ही किसी ने यहाँ बाई करके यहाँ पे एग्जिट भी कर लिया I think, या फिर यहाँ पे एग्जिट कर लिया। सो this Level ये जो था ये एग्जिट पॉइंट था और यहाँ पे पैसा बन भी गया। But as a Price Action trader, जो Price Action का एनालिसिस करते हैं वो a little slight slightly better than indicator analysis जो होता है आपका, कि इंडिकेटर क्या होता है और भी डिलेड सिग्नल देता है। Let's say this is moving average, तो इस मूविंग एवरेज में आप कहाँ ब्रेकआउट का वेट करोगे कि प्राइस इसके ऊपर आया, बहुत ही डिलेड सिग्नल देता है। ओके, लेकिन Price Action जो सिग्नल्स होते हैं वो उससे स्लाइटली बेटर होते हैं, लेकिन वो अल्टीमेट नहीं होते हैं कि इस तरीके के नहीं होते कि वो आपको इस टाइप का कॉन्फिडेंस दे दे कि यहाँ पे आप ऑर्डर पहले से लगा के रखो। ये तब पॉसिबल होता है जब आप एक अच्छा रिस्क और मनी मैनेजमेंट स्ट्रेटजी प्लान करते हो along with Price Action. So यहाँ पे हम देख सकते हैं कि रिजेक्शन है। So where you have to enter as per Price Action trading, okay. So as you know, as per Price Action law कि जब भी एक रिजेक्शन आता है तो एक रीटेस्ट बनता है। Okay, so what is that retest is that कि यहाँ से आपने देखा रिजेक्शन है, सो इसके बाद से प्राइस भाग गया, भाग जाने दीजिए, लेकिन आप एक एरिया ऑफ इंटरेस्ट पे देखते हो कि ये जब रिजेक्शन आता है इस काइंड ऑफ सेकंड अपॉर्चुनिटी, ये यहाँ पे ये कहाँ पे आपको बाई करना है। कभी जो रिजेक्शन हो सकता है वो हो सकता है प्राइस जैसे यहाँ से ही भाग जाए, कभी नीचे ऊपर, कभी से नीचे ही नहीं आए, ठीक है। सेकेंड कंडीशन होता है कि प्राइस इसका ये 50% एरिया के आसपास आके भाग जाए। थर्ड कंडीशन हो सकता है कि प्राइस का लो भी टच करके फिर भी ऊपर भागेगा, ठीक है। कई कंडीशन पे क्या होता है कि इसका लो हल्का सा ब्रीच करता है और उसके बाद भी भाग जाता है। बहुत सारी ऐसी टिपिकल कंडीशंस होती हैं जो कि अगर नहीं समझी जाए ठीक से तो होगा क्या, इसका एंड ऑफ द रिजल्ट ये होगा कि आप वहाँ पे ये Level फेल होने के बाद भी अगर आप होल्ड कर रहे हो तो आप भारी नुकसान पे जाओगे। आ, ये एक ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि जब आप fail, you fail to deny that you are being loser in the market. अगर आप इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते तो हैवी लॉस में जा सकते हो। तो बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं। रिजेक्शन देखना है हमें, और रिजेक्शन के बाद whatever this candle size, ये ये जो भी कैंडल साइज है आपका रिजेक्शन वाला, you have to place a rectangle here like this.
एंड uh, यहाँ पे uh, जब भी आप देखोगे तो मैंने बताया बहुत सारे कंडीशन हो सकते हैं, प्राइस ऊपर से भी भाग सकता है, नहीं उसके लो को भी टच कर सकता है, but you have to take risk at the fifty percent. This line, ये जो इसका रेक्टेंगल का मिड पॉइंट है, यहाँ पे अगर आप एंट्री करते हो तो this is a मतलब एक लॉजिकल एंट्री बनती है। स्टॉप लॉस कहाँ पे लगेगा आपका, इस पैटर्न के जस्ट यहाँ पे नीचे, ओके। और अगर स्टॉप लॉस आप नहीं लगाते हो तो बहुत ही बड़ा डिजास्टर हो सकता है, जैसे कि इस तरीके का होता है। हालांकि कुछ स्ट्रेटजी होती है जहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं लगाया जाता है, बट मैंने बताया कि वो कॉम्बिनेशन होती हैं रिस्क और मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे कि मैंने बताया इस पे मैंने जस्ट 25% बाई किया है, तो अगर फेल होगा तो दोबारा बाई करूँगा। तो उस कंडीशन में it's not valid to add stop loss, but as a price action trader if you are taking the full entry 100% of the position quantity here, then it's very necessary to add your stop loss here. Okay, अभी आपने देखा कि यहाँ से आपको जब प्राइस एक बार आपके डायरेक्शन पे मूव करने लगता है तो आपको अपना स्टॉप लॉस जो होता है वो ट्रेल करना है at least cost to cost. जैसे कि आपका यहाँ पे था, आपको इधर लेके आना ही आना है किसी भी कंडीशन पे, ठीक है। और हो सकता है आप बहुत चिंदी पैसा बनाया इसमें, बहुत स्मॉल क्वांटिटी दस डॉलर ही बनाया, it's totally acceptable, but आप आगे देखोगे कि ये Level फेल भी हो गया है, तो उस कंडीशन में something is better than nothing. So it's all the laws. जिस Level को काम करना होता है वो एकदम यहाँ से भयंकर तरीके से ब्रेकआउट दे के ये सीधा तीन हज़ार चार हज़ार जा सकता था, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाया, उसको नीचे गिरना था, इसलिए आपका स्टॉप लॉस नहीं आपको बचाया हैवी लॉस से। तो हम यहाँ पे वेरिफिकेशन कैसे करेंगे कि जब ये प्राइस इधर पे आया रिटेस्ट एरिया पे, तो यहाँ पे आ, आप देख सकते हो कि कोई पैटर्न टाइप का नहीं बना है, it's continuously attempt हुआ है कि इसको ब्रेक करने का। As you can see three bear candles here, but finally price फिर भागा ऊपर, लेकिन अटेम्प्ट हुआ है तोड़ने का। इट इसका मतलब क्या हुआ कि the trend is in continuation in the down side. As you can see there is no pattern है। कोई भी एस पैटर्न की अगर हम बात ही छोड़ दें तो हमें देखना है कि जिस तरीके से शतरंज में होता है, जिस तरीके से मात दी जाती है, उस तरीके से हम ये ध्यान पे देख रहे हैं कि बियर्स को मात कोई बुल कैंडल दे रही है क्या। तो you can see here कि this is a very long wick rejection, यहाँ पे बिल्कुल मात दी जा रही है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी अटेम्प्ट्स हुए हैं, जैसे वन यहाँ से ही भागना चाहिए प्राइस को, लेकिन टू थ्री थ्री अटेम्प्ट्स तक मतलब किसी ने एफर्ट किया है कि प्राइस को नीचे ले जाने का, लेकिन जब वो एफर्ट फेल होता दिखा तो अपने सेल पोजीशन को होल्ड कर दिया गया और वो इधर से सेलिंग फिर शुरू हुई okay because this is a confirmation कि it's not a strong sign of rejection कोई strong candlestick pattern just like कि ये जो आप कैंडल देख रहे हो uh, इसका हाई नहीं टूट पाया है ओके और उसके बाद भी प्राइस गया है ऊपर but there is a no strong pattern here in this area so this is why actually price went here and after that rejected okay इधर आप देख सकते हो कि ये जो है इस कैंडल का लो जो है इस काइंड ऑफ मतलब सेकेंड कैंडल में टूट गया है, बॉडी से टूट गया है। विक और body totally matter, so body से टूटना थोड़ा स्ट्रॉन्ग माना जाता है। तो as you can see after that price went down okay. तो आपने देखा ये जो एक स्ट्रॉन्ग Level था रिटेस्ट एरिया, और ये तो फाइनली फेल होने वाला Level है, लेकिन ये जो रिटेस्ट एरिया यहाँ पे आप देख सकते हो कि कैंडल की बॉडी से ब्रेकआउट हुआ है। तो तो जो कोई स्कॉल्पर होते हैं जिनको बहुत ही इमीडिएट एग्जिट चाहिए, पॉइंट्स प्रॉफिट मतलब बनता है तो ठीक है, अगर नहीं बनता है तो हमें एग्जिट बहुत फास्ट चाहिए। तो वो यही इस सिर्फ इस प्रॉपर्टी को देख सकते हैं कि एक आ, कोई कैंडल का बॉडी नीचे क्लोज हो गया है तो हमें एग्जिट स्क्वायर ऑफ मानना है मार्केट प्राइस पे। लेकिन अगर किसी Level के नीचे जस्ट विक से क्लोज हुआ है so you have to keep holding the position until price आपका ये कंडीशन नहीं बनाता है। This is the fastest signal to exit your trade. तो इस एग्जाम्पल पे आप देख सकते हो। सो अगेन यहाँ पे आपने देखा अगर आपने इधर बाई भी किया तो स्टॉप लॉस बहुत छोटा सा बनता है कि इस इसके जस्ट हल्का सा नीचे। सो uh, इधर बाई किया अगर इस Level पे, first of all price action trader blindly buying नहीं करते हैं, तो इधर कोई पैटर्न नहीं बना है सो you can't by. इधर आप दे, अगर देख रहे हो आपको लग रहा है कि इस काइंड ऑफ मॉर्निंग स्टार, तो इधर अगर आप बाई करते हो तो इधर छोटा सा स्टॉप लॉस आपका चला जाएगा। After that here you can see यहाँ पे uh, फिर I have zoomed out, तो काफ़ी अटेम्प्ट्स हुए इधर और, और इसके बाद आपने देखा कि प्राइस फिफ्टी परसेंट एरिया से रिजेक्ट हुआ, फिर प्राइस और भी नीचे गया इधर। तो इधर जब रिजेक्ट हुआ है so there is no property like candle patterns here, but इधर आप देख सकते हो इस, इस एरिया पे एक हैमर बना हुआ है, so again you can buy और आपका स्टॉप लॉस जो होता है इसके नीचे बैठता है। Okay, so in this condition अगर आपने इस हैमर पे बाई किया हुआ है तो इधर आप क्या देख सकते हो कि प्राइस गया फिर रिजेक्ट करने आया। मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए Price Action प्रॉपर जो ट्रेडर्स होते हैं वो उनका पहला होता है कि एनालाइज और दूसरा होता है ट्रेड।
और ये एनालाइज किया, Level नहीं, एनालाइज होता है पैटर्न्स, क्योंकि Price Action एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ कैंडल स्टिक पैटर्न पे डिपेंड है। और इसमें कोई आप, आप सोच रहे हो कि पीवट लगा के मैं ट्रेड कर रहा हूँ, या फिर आप कैमरिला वुडी जो भी आपका और कोई Level सिस्टम लगा के आप उस पर आप इस Level पे ये जो इन्फॉर्मेशन है जैसे छब्बीस सौ बहत्तर, अब जैसे मैंने पोस्ट किया छब्बीस सौ बहत्तर पे मैं बाई करूँगा, तो it's kind of blind decision, naked decision है। तो ये Price Action ट्रेडिंग नहीं हुआ। ओके, Price Action ट्रेडिंग वो हुआ कि मैं जब मैं बोलूँ कि ट्वेंटी सिक्स सेवेंटी टू पे प्राइस का वेरिफिकेशन करके रीटेस्ट पे मैं बाई या सेल करूँगा, तो वो एक Price Action का इंफॉर्मेशन हुआ, ठीक है। तो ये आपको जानना बहुत बेहद ज़रूरी है कि अगर आप Price Action ट्रेडर हो, कभी भी आप ब्लाइंडली बाई कर ही नहीं सकते। आप तो कैंडल पैटर्न का वेरिफिकेशन करके बाई सेल करते हो, ठीक है। अगर ये काम किया आपने ब्लाइंडली, अगर कभी भी बाई या सेल किया तो इसमें उल्टा आपको नुकसान होगा, क्योंकि आप टोटली वायलेट कर रहे हो। कोई भी Level कभी भी गारंटी नहीं देता है कि वो हंड्रेड परसेंट या आपके नाइन्टी नाइन परसेंट से काम करेगा, बट हो सकता है कि आपका लक अच्छा हो तो उस लक के ज़रिए ये थोड़ा बहुत आपने को प्रॉफिट दे दिया तो आपको एक गलत कॉन्फिडेंस डेवलप हो सकता है कि हर बार मैं प्राइस जैसे ही Level पे है वैसे ही बाई करूँगा, Price Action इन्फो नहीं देखूँगा, तो उसमें टोटल नुकसान हो सकता है आपको। ओके, सो मैंने बताया कि यहाँ पे अगर आपको बाई करना है तो first of all step one analyse the pattern, second wait for retest. तो दूसरे आप देख रहे हो इसका फिफ्टी परसेंट एरिया पे प्राइस आया है और उसके बाद प्राइस यहाँ से भागा है, तो ये प्राइस कहीं भी जाए you have to start trailing. Okay, so once you trail your position then you will ultimately end in the profit. So यहाँ पे सबसे बड़ा गोल ये आता है कि हमें जो भी प्रॉफिट बनाना है वो कितना भी बने, लेकिन लॉस जो है वो हमेशा लिमिटेड लेना है, और उस लॉस को आ, समझने में ही लोग इतनी गलती कर देते हैं। और इसका रीज़न ही है कि लॉस क्यों होता है कि इमोशंस जो होते हैं जनरेट होते हैं। When you actually emotion जब जनरेट होते हैं तो आप अपने आप को गलत बोलना ही छोड़ देते हो। आप सोचते हो कि नहीं ये तो जस्ट नॉइस है, अब इसका ये Level जो है आपने यहाँ पे बाई किया लेकिन प्राइस यहाँ से रिजेक्ट नहीं हुआ और प्राइस कंटिन्यूसली फॉल होता गया अगर इस तरीके से, तो यहाँ पे आप अपने आप को एक्सेप्ट करने लगो कि नो ये अभी जस्ट नॉइस है, ठीक है। आपने देखा बॉडी से भी क्लोज हो गया तो भी आप एक्सेप्ट करो नहीं ये नॉइस है, हो सकता है प्राइस रिवर्स हो। इस तरीके से आप दस हज़ार रुपये के नुकसान में आ जाओ, आ गए हो, फिर भी आप सोच रहे हो नहीं रिवर्स होगा। It's totally wrong approach. इस तरीके से ट्रेड नहीं किया जाता है। चाहे कि आपको प्रॉफिट बने या ना बने, आपको लॉस एकदम सही बुक करना है। मतलब इसका जो हल्का सा बॉडी से जिस तरीके से अगर ये कैंडल से लो टूटता है, you have to exit at all cost. Okay, चाहे ऐसे दस ट्रेड आपको मिले, दस ट्रेड में नुकसान हो, वो नुकसान सहना है, क्योंकि यही नुकसान एक दस ट्रेड के सिर्फ एक ट्रेड का प्रॉफिट आपका कम्प्लीटली करा सकता है।
ओके, सो, uh, यहाँ पे, uh, हम अभी इसको जस्टिफाई करेंगे कि एक्चुअली ये क्या होता है। अभी हमने रिवर्सल ट्रेडिंग के बारे में पढ़ा, अब हम ब्रेकआउट ट्रेडिंग के बारे में पढ़ेंगे इन्हीं लेवल्स पे कि आ, किस तरीके से ब्रेकआउट भी आप कर सकते हो। तो सबसे पहली कंडीशन की ये अगर रेसिस्टेंस है, आपने जस्टिफाई किया हुआ है कि पहले से यहाँ से रिजेक्शन है, तो ये एक रेसिस्टेंस हुआ। लेकिन इस पे जब वही सेम कंडीशन हो गई स्कॉल्पर वाली कि एक बॉडी से क्लोज हुआ है या फिर किसी स्ट्रॉन्ग कैंडल स्टिक पैटर्न से टूटा है। अब देखिए कैंडल स्टिक पैटर्न जो होते हैं रिवर्सल पैटर्न अलग होते हैं और कंटिन्यूएशन पैटर्न अलग होते हैं। तो कंटिन्यूएशन पैटर्न यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, three higher high. Okay, so it's very, इसको हम बोलते हैं थ्री वाइट सोल्जर्स भी बोलते हैं। हालांकि थ्री मतलब सीक्वेंशियल कैंडल है, जैसे एक ने दूसरे का हाई तोड़ा, दूसरे ने तीसरे का हाई तोड़ा। So this are three higher highs. और इसमें यहाँ पे इस तरीके के कंटिन्यूएशन पैटर्न से ब्रेकआउट देना, इसका मतलब है आपने first number step one analyse, second आपने यहाँ पे एंट्री ले ली। इस, ये जो पैटर्न है इसका हाई जो फिफ्टी परसेंट है, अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे आ, this kind of, मतलब ये हम यहाँ पे देखेंगे थ्री हायर हाई से टूटा हुआ है, वन टू थ्री, और इसका जो फिफ्टी परसेंट एरिया है एग्जैक्टली वहाँ पे अगर आप बाई करते हो रेक्टेंगल का मिड पॉइंट, इधर से आपको प्राइस भागा है। ओके, सो अगेन इस तरीके से ब्रेकआउट एंट्रीज भी होती हैं। तो Price Action ट्रेडर का कंप्लीट गोल होना चाहिए कि सबसे पहले Level पे प्राइस को आने दीजिए और जो मार्केट मूवर्स हैं उनको रिएक्शन देने दीजिए। उसके बाद आ, आप अपना जो भी डिसीजन मेकिंग है वो आप प्रोसेस बाद में करोगे। कभी-कभी आपको ऐसा होगा कि एंट्री ही नहीं मिलेगी, मतलब प्राइस इधर आया, आप वेट, वेट करो रिटेस्ट का, एंट्री आई ही नहीं। So you don't have to worry about that. अगर आ, इस तरीके का पैनिक सिचुएशन है, अगर कि एंट्री नहीं आ रही है या स्ट्रेसफुल सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, तो आपको क्या करना है कि अगर जैसे ये पैटर्न है तो आपने यहाँ पे एंट्री लगा के रखी है और स्टॉप लॉस भी लगा के रखा है। ओके, यहाँ पे एंट्री भी लगा के रखी है, स्टॉप लॉस भी लगा के रखा है। अब छोड़ दीजिए ऑर्डर को, आएगा तो आएगा, नहीं आएगा तो एक घंटे दो घंटे बाद चार्ट खोल के चेक किया, नहीं एग्जीक्यूट हुआ, कैंसिल मार दिया order. Okay, but you don't have to watch screen every time in every few seconds to check कि रिटेस्ट आ रहा है कि नहीं, because ये सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा पैनिकफुल हो सकती है और uh, एक स्ट्रेस क्रिएट करती है कि कभी कभी, क्योंकि प्राइस की मर्जी है, वो आएगा तो आएगा, नहीं है तो नहीं आएगा। You just have to leave the orders and close the screen, that's it, with stop loss. अगर आप स्टॉप लॉस नहीं डालोगे तो क्या पता ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया और स्टॉप लॉस नहीं होगा तो नुकसान हो सकता है। सो, uh, हम आगे अगर देखें कि इन लेवल्स पे रिएक्शंस क्या हो रहे हैं। अभी भी एक रिसेंट रिएक्शन है इस लेवल पे, आपको दिखा देता हूँ। इधर जो है it's kind of very strong pattern है। यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइस ने नीचे आने की कोशिश की, तो अगर आप यहाँ ब्लाइंडली बाई करते हो तो एक, एक आप डर सकते हो कि देखो ब्रेकआउट हो गया, लेकिन नहीं, इसका देखिए इस जवाब जो उल्टा उसी स्ट्रेंथ से दिया गया है रिजेक्शन कैंडल से। तो इधर क्या करना है आपको, री एंट्री तो आपकी लगेगी ही नहीं, तो ये पूरा मूव आपका छूट जाएगा। तो अगर ये पूरा मूव छूट जाता है तो आपके दिमाग में ये बात आती है कि काश मैं यहाँ पे बाई कर लेता तो ये इतना अच्छा मूव मुझे मिल जाता। But again you are violating the law. अगर आप ऐसा करने की सोचते हो, अगर दोबारा आपने ऐसी गलती करी तो आपको बहुत ही भयंकर नुकसान हो सकता है, क्योंकि उस कंडीशन में आप मैनेज नहीं कर पाओगे। अपने ही रूल वायलेट कर रहे हो तो आगे भी करोगे, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया कि यहाँ ब्लाइंडली बाई किया तो नेक्स्ट टाइम क्या होगा, इसका लो भी टूटेगा तब भी आप कहोगे नहीं अभी मैं वेट करूँगा। तो अगर अगर कोई ट्रेडर अपने रूल्स को ही वायलेट करने लगा तो फिर इसमें पैसा बनाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाता है। तो ये ट्रेड आपको मिल ही नहीं सकती। As per price action is almost impossible to get this trade. और सेकंड मेथड एक और भी हो सकता है कि एक कैंडल जैसे ही क्लोज होती है वैसे ही आप एंट्री ले लो, बट इस इस कंडीशन में रिस्क बहुत ज़्यादा हो जाता है। आपने बाई यहाँ किया है, अगर ये फेल होता है तो आपको नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता है, जो कि ये जो रेक्टेंगल का साइज आप देख रहे हो ये आपको नुकसान होगा। लेकिन ये जो कैंडल साइज इधर 50% होगा, ये आप जो नुकसान देख रहे हो ये एक बियरेबल नुकसान होता है, जो कि एक हर एक ट्रेडर बियर कर सकता है और करना चाहिए उसको इतना मिनिमम। लेकिन आप गलत एंट्रीज ले रहे हो, आपने इधर ले लिया, आपने सोचा अब तो प्राइस भागे, लेट्स ट्राई, लेट्स ट्राई वाला हिसाब हो गया। तो वही आप अपने रूल्स का जैसे ही वायलेट करोगे वैसे तीन ट्रेड जो प्रॉफिटेबल होंगी उनका एक ट्रेड में नुकसान बराबर कर जाएगा आपका। So this is all about discipline. मैंने आपको समझा दिया कि डिसिप्लिन कैसे रखना है। अब ये जो इतना अच्छा ट्रेड है, काम जरूर करिए, काम हज़ारों चीज़ों करती है मार्केट में और हज़ार चीज़ें फेल भी होती हैं, लेकिन आपका अपने कंडीशन पे, आपके टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से जो एंट्री एग्जिट मिल रही है सिर्फ उसको ही आपको करना है। That was all into this video. I hope you enjoyed the video. Uh, if you like it, uh, please like it, and thanks for uh, watching.